आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What were consecutive and non consecutive genes? Consecutive and non consecutive genes क्या होते हैं? Constitutive का मतलब क्या होता है? One after another, one after another मतलब एक के बाद एक जो चीज़ें आती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Constitutive. तो सिंपल सी बात है, constitutive genes वो जीन्स होते हैं जो वन आफ्टर अनदर आते हैं, और ऐसे जीन्स हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? यूजुअली प्रोकैरियोट्स में देखने को मिलते हैं। ये जो जीन्स होते हैं ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? ये हमारे डीएनए या फिर आरएनए में प्रेजेंट होते हैं। जो भी हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है जीन्स उधर ही प्रेजेंट होते हैं। अब जो यूकैरियोट्स का जो डीएनए है, यूकैरियोट्स का जो डीएनए होता है जो कि लीनियर होता है, लीनियर होता है, यूकैरियोट्स का डीएनए बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डीएनए में होते हैं एक तो कोडिंग रीजन, कोडिंग रीजन वो रीजन होता है जो प्रोटीन्स के लिए कोड करते हैं, और एक होते हैं, एक तो होते हैं कोडिंग रीजन, एक होते हैं non coding region. Non coding region वो होते हैं जो किसी भी प्रोटीन के लिए कोड नहीं करते। ये जो होते हैं ये ऐसे जीन्स होते हैं जो चुपचाप रहते हैं, खुद को एक्सप्रेस नहीं करते, हेट्रोक्रोमैटिन में देखने को मिलते हैं। तो ये जो रीजन होते हैं coding and non coding region, ये साथ में प्रेजेंट होते हैं, ये दोनों के दोनों रीजन होते हैं साथ में प्रेजेंट डीएनए में। एंड जब हमें प्रोटीन सिंथेसाइज करना होता है तो आरएनए में से प्रोटीन की सिंथेसिस के पहले जो आरएनए होता है उसमें से हम इस नॉन कोडिंग रीजन को कर देते हैं स्प्लाइस आउट, स्प्लाइस आउट कर देते हैं किसको? नॉन कोडिंग रीजन को। नॉन कोडिंग रीजन को स्प्लाइस आउट करके फाइनली बनता है mRNA, messenger RNA, and इससे बनाए जाते हैं प्रोटीन्स। तो ये क्या हो गया, क्योंकि यहाँ पे बीच में नॉन कोडिंग रीजन आ रहे थे, नॉन कॉन्जिक्यूटिव जीन्स हो गए। जीन्स बेसिकली उनको बोला जाता है जो प्रोटीन के लिए कोड करते हैं, बट यहाँ पे बीच में नॉन कोडिंग रीजन भी आ रहा है, तो इससे जो यूकैरियोट्स का जो जीन्स होते हैं वो कैसे होते हैं? नॉन कंजिक्यूटिव जीन्स। जबकि प्रोकैरियोट्स जो होते हैं बहुत सिंपल ऑर्गेनिज्म होते हैं। इनका जो डीएनए होता है, इनका जो डीएनए होता है जो कि यूजुअली सर्कुलर नेचर में होता है, इनके डीएनए के अंदर नहीं प्रेजेंट होता, इनके डीएनए के अंदर नहीं प्रेजेंट होता ये जो नॉन कोडिंग रीजन होता है। इनके डीएनए में सारा ही जो रीजन होता है कोडिंग रीजन होता है, इनमें कोई स्प्लाइसिंग नहीं होती। तो इनके जो जीन्स होते हैं वो कैसे होते हैं? Constitutive genes.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।